कर दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल किस्सों का कारवा मैं मैं हूँ आपका दोस्त आनांद और लेकर आया हूँ आपके लिए मारवाड की इतियास की एक और कड़ी जियां दोस्तों पिछली कड़ी के अंदर अपन बात कर रहे थे विक्का नेर और जो का कारियभार कारिय मंत्री तधा अन्य सर्दारों को निक्त कर रका था सुझान सिंग की अनूपस्तिती में राज्य विस्तार करने का अच्छा आवसर देखकर जोदपुर महराजा आजीत सिंग ने बिकानेर पर चड़ाई करने का निषच्चे कर लिया विकानेर के महराजा अनूप सिंग और रतलाम के राजा राम सिंग ने अपने अपने वकिलों के द्वारा बादसा और अंग्जेब से मारवाड का राज्य अजीद सिंग को और उसके जनम के कुछी समय बाद वापस दिलाने की सिफारिस करवाई थी परंतु अजीत सिंग ने अपना राज्य पाते ही फोज के साथ बिकानेर की और प्रस्थान किया और लाड़नू में जाकर उन्होंने डेरे किये बिकाने राज्य की सीमा के तेज सिंगोत बिदावत महराजा सुजान सिंग से विरोध रखते थे अजीत सिंग ने उन्हें लाड़नू बुला कर उनसे बाच्चित की जिसमें उनमें से अधिकान सुनके सायक हो गए परंतु गोपालपुरा के करम सेन तथा बीदा सर के बिहारी दास ने इस बुरे कारिया में सयोग देने से मना कर दिया अथार्थ वुनों ने जोदपुर की तरफ मिलने से मना कर दिया जिससे इन दोनों को नजरकेद कर लिया गया अठार्थ नजरकेद के अंदर आये करम सेन जोकी गोपालपूरा के थे और बीदा सर के बिहरीदास इन दोनों को नजरकेद करके माराजा अजीज सिंग ने बंडारी रगनात को एक बड़ी सेना देकर बिकानेर पर भेज दिया करम सेन और बिहरीदास ने नजरकेद होने पर भी इस चड़ाई का समाचार गुपत रूप से बिकानेर बिजवा दिया परन्तु बिकानेर वालों की सकती जोदपुर वालों का सामना करने की नहीं पड़ी जिसके कारण वहाँ पर अजित सिंग कादिगार हो गया और पूरे बिकानेर के अंदर उसके नाम की दुहाई फिर गई बिकानेर में राम जी नाम का एक वीर साहसी और राजवक्त लुहार रहता था उसके रदे को ये गटना इतनी ऐसा ही ये हुई कि वह अकेला ही जोदपुर के सेनिकों से भिड़ गया और पांच को मार कर मारा गया इस गटना से बिकानेर के सेनिकों का और भी जोस बढ़ा और भूख करके ठाकुर परत्वी राज और मलसी सर के बिदावत हिंदु सिंग सेना एकत्र करके जोदपुर की फोज के सामने जाडटे जिससे जोदपुर की सेना में खलबली मच गई बताया जाता है कि ये राजवक्त लोहार की वज़े से ही था विजे की आसा के लोफ होते ही सारे सर्दानरों ने संदी कर लोट जाने में भलाई समझी जब अजीत सिंग के पास ये समाचार पहुँचा तो उन्होंने भी इसी निर्ने को ठीक समझा परिणाम तह जोदपुर की सेना जैसे आई थी वेसे ही वापस लोट गई और लोटते समय अजीत सिंग ने करम सेन और बिहरी दास को भी मुक्ट कर दिया ये राजबक्त लोहार राम जी थे जिनकी वज़े से बिका नेर राज्ये बच गया था जिसने हिम्मत की थी बिका नेर को बचाने की जब कोई तयार नहीं हुआ तो उस राज्ये के लोहार ने अपना लोहा मनवा दिया और जो नजर केद किये गए थे दो साहसी हुए करम सेन और बिहरी दास को भी उसने वापस मुक्त करवा लिया अथार्त साहस की हमेशा पूजा होती है दोस्तों इतियास के ऐसे किस से अगर आपको पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्क्राइब कीजिए धन्यवाद दोस्तों